नमस्कार, आप देख रहे हैं ABC INDIA, मैं Amit Bhobhia. दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा मशरूम के बीज को तैयार करने के तरीके के बारे में। बहुत से लोग सवाल पूछते हैं कि जब हम मशरूम का बीज देखते हैं तो वो कभी तो गेहूं का दाना होता है, कभी बाजरे का दाना होता है, बस उसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा सफ़ेद-सफ़ेद कुछ लगा होता है, तो ये होता क्या है? तो मैं दोस्तों आपको आज अच्छे से समझाऊंगा कि मशरूम के बीज को प्रॉपर तैयार कैसे किया जाता है, क्या हम इसको घर पर तैयार कर सकते हैं, तो इसको भी हम जानेंगे। और इसी के साथ दोस्तों आपको एक बात बता दूं, जो भी मेरे युवा साथी नया बिजनेस करना चाहते हैं उनके लिए भी ये बहुत अच्छा बिजनेस है, क्योंकि इसके अंदर बहुत मोटा पैसा है, क्योंकि इसकी डिमांड बहुत है। भारत के अंदर मशरूम की खेती बड़े स्तर पर हो रही है, लेकिन इसकी बीज तैयार करने वाली जो यूनिटें हैं वो बहुत कम हैं। ऐसे में आप अच्छे मशरूम की जो है बीज को तैयार कर सकते हैं। तैयार करने का तरीका क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। हालांकि जो बिजनेस करे वो कुछ ट्रेनिंग भी ले लीजिएगा तो थोड़ा सा अच्छे से रूबरू हो जाओगे, लेकिन कुछ चीजें हम यहाँ पे जान लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना होता है, चाहे गेहूं हो, चाहे बाजरा हो, चाहे फिर कोई और अनाज हो, वो अनाज लिया जाता है और उसे पानी के अंदर उबाला जाता है। इतना उबालना है कि वो मुलायम हो जाए। उसके बाद में उसे सुखाया जाता है। धूप में नहीं सुखाना, ये सारा का सारा काम एक ही कमरे में करना है। इतना उसे सुखाया जाता है कि उसके ऊपर का पानी जो है वो अच्छे से निकल जाए और वो मुलायम मुलायम जो है बाजरा या फिर गेहूं वो आपका तैयार हो जाए। उसके बाद में सूखने के बाद उसके ऊपर डाला जाता है जिप्सम, मतलब कैल्शियम सल्फेट का जो पाउडर है वो डाला जाता है। वो डालकर उसमें इतने मात्रा में डालो कि ऊपर का पानी सारा सूख जाए और वो भुरभुरा हो जाए, अच्छे से मिला दिया जाता है। उसके बाद में आपको क्या करना होता है, इसे पैक करना होता है। कुछ ऐसे पॉलीथीन होते हैं, थोड़े मोटे होते हैं पॉलीथीन, उनके अंदर पैक करते हैं। पैक करने के बाद ऊपर से अच्छे से एयर टाइट इसको बांध देते हैं। और उसके बाद में आपको क्या करना होता है, इसे एक कुकर होता है जिसके अंदर स्टीम होती है और उस स्टीम के अंदर क्या होता है, 125 डिग्री तक का टेम्परेचर उसके अंदर डालना होता है। उसके अंदर डालने का मतलब क्या होता है कि अब हम हाथ लगा रहे हैं, उसको पैक कर रहे हैं या फिर लिफाफा ला रहे हैं, उन सब के अंदर जो जर्म्स होते हैं, जो कीटाणु होते हैं, वो सब मर जाएं। थोड़ी बहुत फंगस है वो भी खत्म हो जाए, क्योंकि हमें इस सीड को अच्छे से साफ कर लेना है। इसके अंदर ही हमें जो है फंगस को पैदा करना है। वो कैसे करते हैं वो आपको बताऊंगा। तो कुकर के अंदर इसे 2 घंटे रखा जाता है लगभग 120-25 डिग्री तापमान पर, ताकि इसके सारे के सारे जर्म्स जो हैं वो खत्म हो जाए। इसके बाद में आपको क्या करना है, इसे एक कमरे में रख देना है।
बंद कमरा हो, बाहर से हवा वगैरह उसमें ज़्यादा आती ना हो, ऐसे कमरे में रख दो और वहां पर ये धीरे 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 रूम टेम्परेचर पर आ जाएगा, यानी 24-25 डिग्री पर आ जाएगा। उसके बाद में इस थैले के अंदर आपको डालना है मदर कल्चर। मदर कल्चर क्या होता है? जो मशरूम होता है ना, इसका ही एक टिश्यू जो है वो मदर कल्चर है। हालांकि जो बीज तैयार करते हैं वो क्या करते हैं, जो पुराना बीज होता है ना, मतलब बीज से बीज को तैयार करते रहते हैं, तो उसी बीज को थोड़ा सा डालते हैं। मतलब ये समझ लो कि जैसे आप दूध के अंदर थोड़ा सा दही डालते हो और पूरा का पूरा दूध जो है वो दही बन जाता है, तो वैसे ही इसके अंदर भी थोड़ा सा मशरूम डालना है आपको। और उससे क्या होगा, थोड़ा सा मतलब कि आपने मतलब ये एक किलो सीड है तो इसके अंदर 100 ग्राम डाल दिया, 50 ग्राम डाल दिया, थोड़ा सा डालना है बस। थोड़ा सा डाल दोगे तो उससे क्या है, वो पूरे के पूरे पॉलीथीन के अंदर जो है मशरूम फंगस जो है वो हर एक दाने पे फैल जाएगी। उससे जो है ये दाने सारे के सारे जो है सफेद हो जाएंगे। आपने आज डाला तो ये 24-25 डिग्री पे ही रखना है, कहीं फ्रिज व्रिज में रखने की जरूरत नहीं है, एक कमरे में रखे रखिए। बस ध्यान रहे कि उस कमरे के अंदर लगभग 50 से 60 का मॉइस्चर रहे, ह्यूमिडिटी, और लगभग 5000 ppm से नीचे नीचे CO2 रहे। कई बार ज़्यादा CO2 बन जाती है, वो भी नुकसान करती है, तो 5000 ppm से नीचे रहे। खैर, इस अवस्था में इसे लगभग 10 से 12 दिन रखना होता है। इसके बाद आप देखेंगे पूरा का पूरा लिफाफा जो है वो सफेद हो जाएगा, हर एक दाने पे फंगस लग जाएगी। और यही होता है आपका मशरूम का बीज। वैसे दोस्तों आपको एक बात और बता दूं कि जो ये सीड होता है, इसे एक बार तैयार करने के बाद ये लगभग दो महीने तक जीवित रहता है, उसके बाद में खत्म हो जाता है। मतलब ये फिर खेती करने योग्य नहीं रहता, क्योंकि जो अंदर दाना है ना, चाहे वो गेहूं का है, चाहे बाजरे का है, किसी भी, चाहे मक्के का है, कोई भी दाना है, वही उस फंगस का जो है भोजन है। और दो महीने में वो अपना पूरा भोजन खा लेगी, उसके बाद उसे खाने के लिए कुछ मिलेगा नहीं तो वो मर जाएगी। इसीलिए कहते हैं कि जो मशरूम का बीज एक बार तैयार कर लिया जाए तो वो लगभग डेढ़ से दो महीने ही चलता है, उसके बाद में खत्म हो जाता है। जैसे हम चावल का बीज है, जैसे हम जो ये आपका होता है चना है, चने का बीज है, इनको सालों साल रखे रखते हैं, वैसे नहीं रख सकते। हाँ, अगर ज़्यादा करें तो जीरो डिग्री से दो डिग्री का तापमान देकर हम इसे डेढ़ दो महीने के लिए और इसकी जो उम्र जो है उसको बढ़ा सकते हैं, यानी फंगस को हम जीवित रख सकते हैं, इसके अलावा नहीं रख सकते। इसीलिए जितना दाना है उसको खाएगी फंगस, वो बस दाना खत्म होगा तो उसके बाद हफ्ते के अंदर अंदर फंगस भी खत्म हो जाएगी, क्योंकि उसको भोजन नहीं मिलेगा।
खैर दोस्तों, मैंने आपको मशरूम के बीज की तैयारी के बारे में काफ़ी सारी बातें बता दी। शायद आपको ये बातें अच्छी लगी होंगी। अच्छी लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और भी हमारी कई वीडियो यहाँ पे दिखाई दे रही है, उनको भी देखें। देखते रहिए ABC INDIA.